अक्षय तृतीया के दिन किया गया कार्य लंबे समय तक शुभ फल देता है। अक्षय तृतीया के दिन कुछ ऐसी वस्तुएँ हैं जिनको ज़रूर खरीदना चाहिए। बहुत सिंपल है, ज़्यादा आपको पैसा भी खर्च नहीं करना है, दस रुपये में वो चीज़ें आ जाएँगी, लेकिन वो है आपके बड़े काम की। पूरे साल आपके जीवन में धन, मान, सम्मान, सुख की कमी नहीं होगी। देखिए, मनुष्य के जीवन में बहुत ही आ, सारे टेंशन भी हैं, परेशानियां भी हैं और अभी के वक्त में कोरोना वायरस भी है। अब वैसे तो मनुष्य का जन्म बहुत दुर्लभ है, क्योंकि हर कोई चाहता है मनुष्य होना। अब मनुष्य को अपने जीवन में बहुत सी परिस्थितियों से भी गुजरना पड़ता है। हर व्यक्ति अपने जीवन में कामयाबी पाने के लिए, अधिक धन कमाने के लिए खूब मेहनत करता है, ताकि वह अपनी और अपने परिवारों की ज़रूरतों को पूरा कर सके, खुशियों को दे पाए। लेकिन जब कभी ज़्यादा मेहनत करने पर भी धन न आए तब परेशानी आती है, मानसिक टेंशन बढ़ती है। ऐसे में अगर कोई ऐसा shubhmuhurt मिल जाए जिस दिन कोई भी किया गया कार्य अक्षय पुण्य दे तो सोने पे सुहागा। और यही चीज़ें इस अक्षय तृतीया पर होगी, बल्कि हर अक्षय तृतीया पे होती है, क्योंकि इस दिन को अबूझ मुहूर्त कहते हैं, सर्वार्थ सिद्ध मुहूर्त भी माना जाता है अक्षय तृतीया को। जिस तरह आप दीपावली के दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी की पूजा करके कृपा प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार अक्षय तृतीया के दिन भी विशेष कृपा प्राप्त की जाती है। वैसे तो बहुत सारी वस्तुएं खरीदी जाती है, सोना खरीदना सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है, लेकिन हर किसी के किस्मत में उतना पैसे नहीं है कि वो सोना खरीद पाए। आप आपके घर में पहले से उसकी भी पूजा कर सकते हैं, लेकिन आज हम खास वस्तु बताने वाले हैं जिसे अगर आप अपने घर में ले आते हैं तो धन की कमी नहीं होगी। तो पहली वस्तु है सरसों के दाने, पीली सरसों के दाने। पीली सरसों का जो दाना होता है, अगर इसको अक्षय तृतीया के दिन आप खरीद कर ले आते हैं या आपके घर में पहले से है तो इस दिन पूजा के स्थान पर रखते हैं तो माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है, आशीर्वाद बरसता है। बाद में इसको आप कपड़े में बांध कर संभाल के रख लें, नज़र दोष से भी बचे रहेंगे। दूसरी वस्तु है सेंधा नमक। सेंधा नमक पाउडर भी मिलता है और उसकी डली भी मिलती है, आपको जो मिल जाए वही ले लें। सेंधा नमक, ऐसा कहा जाता है कि अक्षय तृतीया पर अगर आप सेंधा नमक घर लाते हैं तो शुभ फलों की प्राप्ति होती है। आपको सिर्फ इस बात का ध्यान रखना है कि इस नमक का सेवन अक्षय तृतीया पर मत कीजिएगा, अगले दिन आप कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। कपास यानी रुई, अगर आप अक्षय तृतीया पर थोड़ा सा भी रुई खरीद कर ले आते हैं और नियमित रूप से पूजा घर में इसको यूज करते हैं पूजा पाठ में, तो धन आता है, धन बरसता है, माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। और चौथी वस्तु है फल।
क्योंकि फल का सेवन इस मौसम में करना भी चाहिए और अक्षय तृतीया के दिन अगर आप फल खरीद कर लाते हैं तो जीवन में खुशहाली आती है। कोई भी फल आप खरीद सकते हैं और कम से कम कीमत में भी अच्छे मौसमी फल आपको मिल जाएंगे। और सबसे अंत में जो सबसे खास है वो है मिट्टी का दीपक। मिट्टी का दीपक सोने के बराबर ही माना गया है और अक्षय तृतीया के दिन अगर आप मिट्टी का दीपक लाते हैं, नियमित रूप से उसको जलाते हैं तो आपके जीवन में खूब पैसा आएगा, धन आएगा। और ये पांच चीज़ें हैं जो अक्षय तृतीया के दिन अगर आप खरीद लें। वैसे तो बहुत सारे महंगी वस्तुएं हैं, शंख है, गोमती चक्र है, कौड़ियाँ हैं, अब हर किसी के बस की बात नहीं, लेकिन आप सिंपल सा वस्तु खरीद कर अपने जीवन में ढेर सारी खुशियाँ पा सकते हैं, माँ लक्ष्मी को आकर्षित कर सकते हैं। और जो मिट्टी का दीपक लाएंगे इसी में आप दियाबाती कीजिएगा। ये तो थी आप वो कौन सी पांच वस्तुएं हैं जो इस अक्षय तृतीया के दिन खरीदे। लेकिन अब एक खास बात करेंगे राशि के अनुसार। देखिए आपको तो पता है घर कभी भी खाली हाथ नहीं आना चाहिए, चाहे एक गाछ का पत्ता ही तोड़ कर ले आए, पर घर खाली हाथ ना आकर कुछ ना कुछ लेकर ही आना चाहिए। तो अक्षय तृतीया के दिन अगर आप अपने राशि के अनुसार वस्तु लाएं तो जीवन में खुशियां बढ़ेंगी। तो मेष राशि वालों को मसूर की दाल खरीदना चाहिए, आपका सूर्य को बल मिलेगा, जीवन में चारों तरफ आपकी जय जयकार होगी। वृषभ राशि वालों जिनकी की इष्ट देव माँ लक्ष्मी स्वयं है, ऐसे में आपको चावल खरीदना चाहिए। ऐसा करने से धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी, पूरे साल छक्कर आएगा पैसा। तो आप चावल जरूर खरीदें। जो मिथुन वाले हैं, इनके राशि के स्वामी हैं बुध देव, आपको हरा मूंग खरीदना चाहिए। वैसे आप धनिया भी खरीद सकते हैं, कपड़े भी खरीद सकते हैं। क्योंकि अक्षय तृतीया का दिन बहुत शुभ माना गया है, इसलिए आपको मूंग जरूर खरीदना है। थोड़ा ही सही पर खरीदिएगा जरूर, और इसको अगले दिन से खाइए। जो भी वस्तु लाइए खरीद के उस दिन ना खाकर अगले दिन खाइएगा। कर्क राशि, आपको चावल और दूध खरीदना चाहिए। वैसे आप दूध की चाय खीर बनाकर खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ज्योतिष कहता है कि दूध और चावल खरीदने से आपका मन मस्तिष्क में जो भूचाल रहता है वो शांत हो जाएगा और आप कूल रहेंगे। सिंह राशि, सिंह राशि वालों का स्वामी स्वयं सूर्य है, इसलिए आपको लाल रंग का फल खरीदना चाहिए, या आप चाहें तो तांबा भी खरीद सकते हैं, नहीं तो लाल रंग का फल खरीद लें, इससे आपका सूर्य को बल मिलेगा और जीवन में खुशियां आएंगी, सूर्य मजबूत होगा। कन्या राशि, इनको मूंग की दाल खरीदना चाहिए। ऐसा करने से जीवन में सुख शांति बनी रहती है। और वैसे भी आपके लिए मूंग की दाल खरीदना है, हरा मूंग नहीं खरीदना आपको, दाल खरीदिए, सुख समृद्धि बढ़ेगी। तुला राशि, तुला राशि वालों आपके शुक्र स्वयं मालिक हैं, तो आपको चीनी और चावल अक्षय तृतीया के दिन ज़रूर खरीदें। ज्योतिष कहता है इन चीज़ों को खरीदने से आपके जीवन में खुशियाँ बढ़ेगी, खूब धन आएगा, शानो शौकत बढ़ेगी, क्योंकि आपके शुक्र को बल मिलेगा। जो वृश्चिक वाले हैं उनको यहाँ पर देखिए आपको गुड़ या फिर पानी, पानी बोतल में आता है ना, आप उसको भी ले सकते हैं या गुड़ खरीद के ले आएँ, तो आपके लिए बहुत शुभ रहता है। गुड़ को आप भोग लगा सकते हैं, फिर आप प्रसाद के रूप में खाइए। धनु राशि, धनु राशि वालों, देवगुरु बृहस्पति स्वयं आपके राशि के स्वामी हैं। आपको केला या पीले चावल खरीद खरीदना चाहिए, इससे पूरे साल खुशियां बरसेंगी, जीवन में कोई कष्ट नहीं रहेगा, धन संतान सुख सब कुछ मिलेगा। तो केला या फिर पीले चावल खरीदिए, आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। मकर राशि, आपको अक्षय तृतीया के दिन अपनी राशि के अनुसार वैसे तो काली दाल, काली दाल यानी काली उड़द की दाल खरीदना चाहिए, या आप चाहे तो दही खरीद लें। दही भी खरीदने से आपको अक्षय तृतीया का दोगुना फल मिलेगा। तो सोना हर किसी के बस की बात नहीं है, अपनी राशि अनुसार चीज़ खरीद लें तो भी काम चल जाएगा। कुंभ राशि, आपको काला तिल या फिर कपड़े खरीदना चाहिए। अब कपड़े काले हैं ऐसा ज़रूरी नहीं है, कोई भी कलर खरीद सकते हैं, लेकिन काला तिल खरीद कर ले आएँ और नियमित रूप से पूजा वगैरह में यूज करें, थोड़ा ही ले आएँ, आपके जीवन में खुशियाँ आएंगी। जो मीन राशि वाले हैं उनको हल्दी और चने की दाल खरीदना चाहिए, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके राशि के स्वामी हैं और ये चीज़ें खरीदने से जीवन में खुशियां बरसेगी। अक्षय तृतीया पर हल्दी और चने की दाल खरीदने से पुण्य भी मिलेगा और आपके जीवन में खुशियां आएंगी, धन सुख संपन्नता बढ़ेगी। तो अक्षय तृतीया के दिन हमने जाना कि कौन सी वो पांच वस्तुएं हैं जो खरीदनी चाहिए। अपनी राशि के अनुसार आप क्या खरीदें कि आपके राशि के स्वामी को बल मिले। पर एक और बात याद रखिएगा, अक्षय तृतीया के दिन सत्तू जरूर खाना चाहिए। चने का सत्तू, कोई भी सत्तू ले आए। आप श्री हरि को चने की दाल का भोग लगाएं और घर में पूरे परिवार के साथ मिलकर सत्तू भी खाएं और दान भी करें। फिलहाल विदा लेते हैं, धन्यवाद।